हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो मैं यूट्यूब चैनल दा पेट विजन दिस साहिल मलिक यूर होस्त तो हेलो गाइज आप सब कैसे हैं आप सब अच्छे होंगे तो गाइज का टोपिक आपको पता ही चल गया होगा मेरे थम्नेल से जो मैंने डाला हुआ है कि मन की बात में हमारे अच्रेट मोधी जी ने हमारे प्राइम मिनिस्टर ने यह गोशित किया है कि इंडियन डॉप्रीट को भी आप अडॉप्ट करें अब गाइज इंडियन डॉप्रीट के अंदर कौन-कौन से लोग आते हैं कहां-कहां से उनका लैंड मार्क है यानि वो कहां-कहां पाए जा पग्स है अदर-दर जितने भी जैसे अपना रोटवाइलर है रोटवाइलर ने काफी जदा अपना नाम कमाया हुआ है एक डॉप ब्रीड़ के अंदर काफी जदा एक्राइसिन यह बहुत ज्याद इत्रेक्टिव डिट है वैसे ही इंडियान प्रेट राजा भी आप बोल देते होगे यह बीड है देखे का इस में नौर से हूँ आप सबी नौर से होंगे अगर आप साउसे वह तो भी प्रॉब्लम नहीं वीडियों आप के लिए भी है तो घ्रवंतंपूर्म वाले इलाकों में पायाने वाली बीड है राजा पालियम यह बहुत अच् आप पहले उनकी पिच्चर देखें और आप अपने दिमाग में एक बार फोटो बना लिए उनकी कि यह इंडियन ब्रीड से इसका यह नाम है तो देखिए आप वीडियो तो डिफरेंट डिफरेंट स्लाइट्स में आपको पिच्चर दिख रही होंगी और आप अब्जर्व भी कर रहे होंगे कि कौन सा डोग कैसा दिखता है और कितना आलिशान उसकी लुक है आपको फोटो ग्राफ में दिख रही होगी फोटो क्वालिटी थोड़ी अच्छी न वो आपको दिखने में बिल्कुल डेसी टाइब लगेगा लेकिन वो डेसी नहीं है देखें गाइस देसी भी ब्रीड जो डेसी जो डोग है उनको भी हमें अडोप्ट करना चाहिए विकोज वो भी एक प्यारे डोग होते हैं बहुत ही जादा सेंसेबल डोग है और काफी ज्यादा उनमें हुमेनिटी तो होती होती है क्योंकि वो एगरासिव नहीं होते इतने ज़्यादा आपको एगरेशिवनस से चुटकारा मिल सकता है अगर आप एक स्ट्रीट डोग को अडोप्ट कर रही हो तो गाईज अब राजा पलायम की अब मैं बात कर रहा था राजा पलायम आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा बहुत ही शांदार ब्रीड है बहुत अच्छी हाइट है इसकी और जो माउथ है वो भी काफी जादा अच्छा है देखे गाईज अब मैं इसकी बात करता हूँ प्राइजिंग की अगर आप यह सोच रहे हो कि मैं मुझे राजा पलायम एडोप्ट करना चाहिए तो इसका प्राइज गाईज अगर आपका बजट 15,000 से 25,000 के बीच में है आपको यह ब्रीड अच्छे से अवेलेबल हो जाएगी गाईज इसे आप देशी मज समझना यह साउथ के इलाकों में पाई जाती है और बहुत अच्छी ब्रीड है अब गाईज इसके कुछ डिस एडवांटेजिस है वैसे ऐसा कोई में डिस एडवांटेज नहीं है यह हर एक वैदर के अंदर सर्वाइव कर सकता है लेकिन अगर जोंसे एरिया जो एक्सेसिव कोल्ड वाले एरिया है यानि जहां पे बरफबारी होती है वहां पे इनको सर्वाइव करना बहुत ही मुश्किल होता है और वहां पे यह सर्वाइव नहीं कर पाते हैं इनको साउथ वाला इलाका काफी ज़्यादा सूट करता है या हमारे वाला इलाका भी सूट करता है लेकिन शिमला मनसूरी यह जो इलाके हैं जहां पर बर्वारी होते हैं वहां पर वह सैडिस्पाइब सौरी सर्वाइब नहीं कर पाएंगे वह वहां पर मर जाएंगे तो गैस राजा पलायम की कुछ विशेष्थाएं थी जो मैं आपको बता दी कि लुक वाइस कैसे हैं हाइट वाइस कैसे हैं माउथ कैसा है माउथ थोड़ा बहार निकला होता है प्रोटूडिड होता है माउथ उसका हाइट भी काफी जाद अच्छी होती है और गैस ये भी क इस सबसे पहले कमें घुए जो पुराने जमाने में राजव महराजव हुए थे इंडिएन जो राजा महाराचा थे उन्होंने सी डोफ को अपना एक ट बनाया था और सबसे पहले यह कहा जाता है मुझे मिवार नहीं lib gone और उभी तो कफी सारी है और आपको इने गैस जो राजा पलायम डोग है वो भी एक अच्छा है देखाइस मोदी जी ने मन की बात में जो ये बात बताई बहुत ही अच्छी लगी हम वेटनेरियन होते हुए हमें काफे ज़्यादा प्राउड फील हो रहा है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर शिरी नरेंदर दामदर मोदी जी हैं ठीक है और ये काफे ज़्यादा प्राउड की बात है हमारे लिए भी क्योंकि स्ट्रीट डोग को भी या देशी डोग को भी हमें मुका मिल रहा है कि हम उन्हें भी चेक करें हम उन्हें भी देखें या हम उनके केर करें और आपको उनके बारे में बताएं आज बहुत रोट वीलर जर्मन शेफर्ड या गोल्डन ड्राइवर लाई करते हैं जिस पीक लेवल पर उसी लेवल पर हमारे इंडियन डॉग ग्रीट्स भी लाई करना स्टार्ट कर जाएंगे तो थैंक्यू सो मच गाईज फॉर मॉचिंग माई वीडियो एंड प्लीज दू लाइक स चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना वीकोश फूचर में चल गए इंपोर्टन इंपोर्टन टॉपिस के ओपर मैं आपके सामने वीडियो पेश करने वाला हूं